हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बेक टू माई चैनल, आज हम अपने गैस के चूले की सफाई करेंगे इसकी आज बहुती धीमी हो रही है और ये धुआ भी दे रहा है देखे मैंने आपको जला कर दिखाया है कितनी कमाच है इसकी आपको देखकर पता चल रहा हूँ फ्लेम को मैंने फूल पर किया हुआ है लेकिन फिर भी बहुत ही कमाच है तो हम सिर्फ दो छोटे से काम करेंगे जिससे हमारा चूला धुआ भी नहीं लेगा और फ्लेम भी चार कुना बढ़ जाएगी तो वीडियो बहुत ही यूस्फुल होने वाली है आप एंट तक सरूर देखिएगा तो चलिए अब हम गैस को कर देते हैं ओफ और अब इसको खोल लेते हैं क्योंकि हमें इसकी सफाई करनी है तो सबसे पहले तो हम इसका बर्नल उतार लेंगे चुले को उल्टा करेंगे उल्टा करने के बाद यहां पर एक पेंच होता है इसको हम खोलेंगे इस पेंच को पेंच खोलने के बाद बहुत ही आसानी से यह निकल आएगा अब हम क्या करेंगे यहां पर एक होता है पेंच पेंच की तरह से होता है तो इसको भी हम प्लास से खोल लेंगे ओती साफधाने के साथ हमें खोलना है तो देखिए मैंने इसको खोल लिया है तो अब हमें क्या करना है इसमें हम सुई की मदद से इसमें आरपार जो भी इसमें कच्रा फसा हुआ है उसको निकाल देंगे सूई ले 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 आप या कोई बारीक तार ले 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 इसमें कच्रा फस जाता है तो कच्रा फसा होने की वज़े से ही ये धुआ भी देने लगता है चूला और आच भी बहुत ही कम हो जाती है तो इस तरह सुली की help से मैंने देखिए आर पार सुली को हमें कर देना है आपको नोग दिखाई दे रही होगी इस तरह से जो भी इसमें कचरा था वो निकल जाएगा और दोनों ही साइड से मैं इस तरह से इसको साफ करूंगी बस अच्छे से इस तरह से इसको साफ करने के बाद हम आपस हम इसी तरह से इसको कस देंगे प्लास से ज्यादा भी आपको इसको टाइट नहीं कसना है नहीं तो यह तूट सकता है तो बस मैंने इस पेच कुकस दिया है अब इसको भी हम लगाने से पहले इस तरह से साफ कर देंगे इसके अंदर मकडी जाला पूँव देती है तो जाला पूँवने की वजह से ये धु़ा देने लगता है और आज की कम हो जाती है तो पेचकस की हेल्प से हम इस तरह से इसको भी साफ कर देंगे जो भी इसमें कच्रा होगा वो साफ हो जाएगा देखिए इस तरह से यह बस आप साफ करें तो साफ करने के बाद अच्छे से बहुत हम इसको वापस भी से इसी तरह से लगा देंगे इस तरह से यहां पर जो इसका पेंच होता है उसे भी कस देंगे चलिए मैं अब आपको जला कर दिखाती हूँ देखिए पहले से कहीं ज्यादा इसकी लो बढ़ गई है तो चलिए मैं आपको दोनों ही चूले जला कर दिखाऊंगी पहले से चार गुना फ्लेम बढ़ गई है और अब धुआ भी नहीं दे रहा है वीडियो को आप बैक करके देख सकते हैं पहले जब मैंने आपको चूला जला कर दिखाया था तो विल्कुल दिखाई नहीं दे रही थी लो और अब देखिए कितने लंबी लो हो चूकी है तो अगर आपके चूले में भी यही प्रोब्लम आ रही है तो आप घर पर ही इस तरह से ठीक कर सकते हैं बेकार में कहीं लेकर जाएंगे तो ठीक करने वाला पता नहीं कितने पैसे आप से मांग लेगा तो अपने पैसे बचाईए सिर्फ यह दो चोटे से काम करके तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो बहुत ही यूजफूल वीडियो है आप इसको लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें दुआओं में याद रखें अपना और अपनी फैमली का बहुत सारा ख्याल रखें तो मैं जल्दी ही आप से मिलूँगी किसी न्यू यूनिक यूसफूल वीडियो के साथ थैंक्स पर वाचिं इस वीडियो अलाहाफीस